तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने शुरू शुरू में जब यहाँ पे माइनक्राफ्ट में खेलना शुरू किया था तब आप लोगों को याद होगा कि मैंने सबसे पहले शुगर केन फार्म बनाया था, क्योंकि सबसे पहले हमें पेपर की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन पेपर की ज़रूरत यार मुझे आज भी है, जबकि मैंने है ना मतलब जुगाड़ का शुगर केन फार्म बना रखा है और उसी के साथ साथ मैंने ऑटोमेटिक शुगर केन फार्म भी बनाया था, आप सभी को याद ही होगा, वो अभी भी है मेरे पास में। तो यार उनसे ना मुझे इतनी शुगर केन नहीं मिल पा रही, मतलब कि मैं विलेजर से थोड़ी सी ट्रेडिंग करता हूँ और मेरे पास में पेपर ख़त्म हो जाते हैं। और ये इतने स्लो चलते हैं यार कि मतलब इनमें काफ़ी कम शुगर केन मुझे मिल रही है, उससे मतलब पेपर थोड़े ही बनते हैं, तो इसलिए मुझे कुछ भी नहीं मिल पा रहा यार विलेजर से। अब दोस्तों जब अपने पास में पेपर होंगे तभी हम लोग मतलब एंजनमेंट बुक खरीद सकते हैं विलेजर से, लेकिन जब पेपर ही नहीं है तो यार क्या कर सकते हैं। इसलिए मतलब मैं लगातार पीछे रह रहा हूँ, क्योंकि यार मतलब मेरे पास में कोई भी बुक ही नहीं आ रही, जबकि मैंने डायमंड की पिकेक्स और स्वॉर्ड बना ली, लेकिन इन पे मैंने ज़्यादा कुछ अभी तक इंजनमेंट नहीं लगाए हैं। तो अब मैंने आज सोच लिया यार दोस्तों कि एक ऐसा शुगर केन फार्म बनाते हैं, मतलब ultra joint sugar cane farm बनाते हैं जो कि काफ़ी बड़ा होगा। अभी तक मैंने जो मतलब शुगर केन फार्म बना रखा है ना वो है टोटल 20 ब्लॉक का, मतलब कि एक फ्लोर में उसमें 20 ब्लॉक है, ठीक है, मतलब 20 शुगर केन एक साथ कट होती है उसमें, ठीक है। और अब मैं जो बनाने वाला हूँ वो है 33 ब्लॉक का, मतलब एक साथ 33 शुगर केन कट होगी एक फ्लोर पे। तो इसको मैं टोटल 5 फ्लोर का बनाऊंगा, जैसे पहले वाला बनाया था वैसे ही ये बनेगा, लेकिन इसको थोड़ा मैं डिफरेंट टाइप का बनाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों अब आप लोग समझ गए होंगे कि इसका डिजाइन भी अलग रहेगा पहले वाले से, है ना। और दूसरी बात, इसमें एक साथ ज़्यादा शुगर केन मिलेगी, क्योंकि जब हम नीचे नीचे की साइड में एक फ्लोर पर 33 शुगर केन लगाएंगे तो 5 फ्लोर में कितनी शुगर केन कट होके हमें एक साथ मिलेगी। वैसे थोड़ी बहुत शुगर केन तो बिगड़ जाती है यार, इधर उधर गिर जाती है, वो नहीं आती हॉपर में, लेकिन काफ़ी फिर भी आएगी यार। अब दोस्तों देखो मेरे पास में वैसे तो ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है, मतलब जैसे कि रेड स्टोन डस्ट मेरे पास में अभी 4-5 स्टैक पड़े हुए हैं, तो इसीलिए मैंने ये वाला फार्म बनाने की सोची है। दूसरी बात, मेरे पास में अभी है ना नेदर क्वार्ट्स भी पड़ी हुई है थोड़ी बहुत, ठीक है, तो मतलब इससे ये 5 फ्लोर का शुगर केन फार्म बन जाएगा। लेकिन मैं एक बात और सोच रहा था, फिलहाल इसको तो कंप्लीट कर दे यार, मतलब औकात वाली बात करनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। लेकिन मैं ये सोच रहा था अपने दिमाग में कि एक बार इसको 5 फ्लोर का कर देते हैं, उसके बाद में इसके ही सामने एक और ऐसा का ऐसा फार्म बना दूंगा। ए, इसी तरह के मैं लगभग है ना 5 शुगर केन फार्म बनाने वाला था, पहले मैं ये सोच रहा था। लेकिन जब मैंने अपने पास में सब कुछ देखा ना, मतलब रेड स्टोन डस्ट भी मेरे पास में इतनी नहीं थी और नेदर क्वार्ट्स भी मेरे पास में इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो फिर उसके बाद मैंने सोचा कि यार पहले एक बार ये 5 फ्लोर का बना लेते हैं शुगर केन फार्म, फिर उसके बाद आगे जाके अगर अपने पास में लूट होगी तो फिर उसके बाद आगे देख लेंगे। फिलहाल इससे हमें मतलब यार थोड़ी बहुत शुगर केन ज़्यादा तो मिलने लगेगी। तो चलिए यार दोस्तों जल्दी से स्टार्ट करते हैं ultra giant sugar cane farm बनाने की तैयारी, ठीक है। तो देखो मैं इधर की साइड में बनाऊंगा इस बार जो ये अपना फार्म है वो, इसलिए कि यार अगर घर के पास रहेगा ना तो मतलब जितने टाइम मैं अपने घर में ऑनलाइन रहूँगा उतने टाइम ये लगातार वर्क करता रहेगा, मतलब कि ये चलता रहेगा। और एक बात मैं बता दूं कि मैं पॉकेट एडिशन खेलता हूं ना, तो जैसे कि मैं अपने घर से दूर चला जाता हूं या फिर नेदर वर्ल्ड में चला जाता हूं, तो ये बात मैंने पहले बताई है कि अपने घर पे जितने भी फार्म है वो सब बंद हो जाते हैं, मतलब कि जो ये शुगर केन फार्म है ये वहीं की वहीं पर रुक जाता है, तो इसलिए ये भी रुकेगा। लेकिन अभी मैं सोच रहा हूँ कि यार अगर मैं घर में बैठ जाऊँगा ना तो ये घर के पास में ही है, तो उससे क्या है ये लगातार चलता रहेगा और मतलब शुगर केन बढ़ती रहेगी। इसलिए हर चीज़ अब मैं घर के पास में बनाने की सोच रहा हूँ। हालांकि ये कि बाद में जब मैं मतलब एक्सपी फार्म बनाऊंगा उसको मैं दूर बना सकता हूँ, जैसे कि गोल्ड फार्म मैंने दूर बनाया है क्योंकि उसमें मुझे खुद को जाके बैठना पड़ता है, ठीक है। लेकिन इनमें यार बैठने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये अपने आप चलते हैं, तो इसलिए इनको घर के पास रखना चाहिए। तो चले यार दोस्तों अभी फ़िलहाल मैंने यहाँ पे चेस्ट लगा दिए, देख लो आप लोग। और अभी इसमें ना पूरी की पूरी हॉपर की लाइन लगेगी, काफ़ी सारे हॉपर लगाने पड़ेंगे मुझे क्योंकि इतना लंबा मैं जो बना रहा हूँ यार ये शुगर केन फार्म। लेकिन यार दोस्तों एक बात है कि मतलब मैं इतनी मेहनत करूँगा ना तो मुझे लग रहा है कि इस बार मुझे इस फार्म से शुगर केन की कोई कमी नहीं रहेगी, और अगर फिर भी कमी रही तो फिर वो किस्मत की बात है यार। पता नहीं यार दोस्तों, वैसे मुझे एक बात की जानकारी आप लोगों से चाहिए थी कि मतलब जो पॉकेट एडिशन होता है उसमें क्या मतलब ये जो शुगर केन फार्म है ये स्लो चलता है क्या जावा एडिशन के मुकाबले? क्योंकि जावा एडिशन में मैंने देखा है कि मतलब लगातार शुगर केन कट होती रहती है ऐसे फार्म में, जबकि मेरे जो फार्म है उनमें यार काफ़ी स्लो कट होती है, मतलब काफ़ी देर में ये बड़े होती है शुगर केन और धीरे धीरे मिलती है। इसीलिए मुझे इतना बड़ा शुगर केन फार्म बनाने की ज़रूरत पड़ी, नहीं तो मैं नहीं बनाता। अब दोस्तों मैं एक बात और बता देता हूँ कि मतलब कुछ भाई लोग ये बोले थे पिछला जब मैंने मतलब शुगर केन फार्म बनाया था कि पूरी तरह से क्रिएटिव लगा के मतलब इस फार्म को बनाए हो, तो आज का जो मैंने ये मतलब ultra giant sugar cane farm बनाया है इसको मैं पूरा पूरा आपको बनाते हुए दिखाऊंगा, ठीक है। और साथ ही साथ उससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि मतलब मेरे पास में जितनी लूट है उससे मैं कैसे बनाया हूँ। और मतलब यार ऊपर की साइड आप लोग सोचते हो कि ऊपर की साइड में कैसे जाता हूँ, तो मैं डर्ट लगा के जाता हूँ, वो आज के इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। क्योंकि यार मैं मतलब सर्वाइवल ही खेलता हूँ और किसी तरह का कोई झूठ मैं नहीं बोलता हूँ। तो दोस्तों वैसे तो मैंने ना हॉपर काफ़ी सारे बनाए थे, लेकिन मैंने फिर भी गिनती नहीं की थी, तो अभी मेरे पास में है ना हॉपर कम पड़ गए, तो मुझे हॉपर और ज़्यादा बनाने पड़ेंगे यार। अब हॉपर तो ये है कि चेस्ट और आयरन से बन जाते हैं, तो इसलिए जल्दी से मैं बना लेता हूँ। पहले तो चेस्ट बनाते हैं वुड प्लैंक्स से और फिर उसके बाद में हॉपर बना लेते हैं। चलो तो दो हॉपर तो बन गए हैं, मुझे थोड़े और मतलब आयरन चाहिए, तो चलो अभी मैंने थोड़े ज़्यादा हॉपर बना लिए हैं। और बाहर की साइड में रात हो चुकी है यार, चलो कोई बात नहीं, क्योंकि अंदर की साइड में तो मॉब्स आएंगे नहीं, हर तरफ बाउंड्री बना रखी है मैंने अपने घर के, और अंदर की साइड में काफ़ी सारी टॉर्च भी लगा रखी है, तो इसलिए कोई भी मॉब्स स्पॉन नहीं होता है।
तो देखो यहाँ पे कमी पड़ गई थी अपने पास में हॉपर की, तो अब मैं हॉपर लगा देता हूँ। हॉपर को पहले यहाँ पे शॉर्टकट में ले लेते हैं और अब हॉपर लगा देता हूँ मैं। वैसे यार दोस्तों ये हॉपर लगाने के बाद में एक बार मैं इनको चेक भी करूँगा, मतलब कि यार ये गलत तो नहीं लग गए हैं ना, इनमें कुछ भी लूट डाल के देख लेंगे। एक बार यहाँ पे ही डाल देता हूँ मैं। ओके, अब एक बार देखते हैं चेस्ट में चलाई चली गई क्या, उससे पता चल जाएगा कि ये मतलब अगर चेस्ट में आ जाएगी तो अपने हॉपर बिल्कुल सही लगे हैं। यार थोड़ा सा खाना भी खा लूँ क्योंकि खाने की हेल्थ काफ़ी ज़्यादा खाली हो गई है। चलो तो यार ये मैं मतलब डर्ट लगाने की ट्राई नहीं कर रहा था, लेकिन वो गलती से लग गई। ओके, तो यहाँ पे जो वुड मैंने डाली थी उधर की साइड में हॉपर में, वो यहाँ पे आ चुकी है, तो मतलब बिल्कुल सही से मैंने हॉपर लगा दिया। अब यहाँ पे हमें वाटर डालना पड़ेगा, तो जल्दी से मैं डाल देता हूँ, इसका लेवल बराबर कर देता हूँ एक बार में यार। वैसे अभी तो मुझे पता है दोस्तों जब इसका एक फ्लोर कंप्लीट होगा ना, उसके बाद में मेरे पास में वुड प्लैंक्स भी ख़त्म हो जाएंगे और साथ ही साथ कोबल स्टोन भी मेरे पास में ज़्यादा नहीं है, तो वो भी ख़त्म हो जाएगा, तो वो दोनों ही मुझे लाने पड़ेंगे यार, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं सोच रहा हूँ कि एक बार एक फ्लोर तो कम से कम कंप्लीट करें, फिर चार बाद में कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैं लगा देता हूँ शुगर कैन, ठीक है। ये टॉर्च हटा देता हूँ और यहाँ पे आगे की साइड में कोबल स्टोन लगा हुआ आ गया। ये कोई टाइम पे बहुत पहले की बात है जब मैंने ही लगाया था यहाँ पे कोबल स्टोन, क्योंकि यहाँ पे नीचे की साइड में है ना टोटल पानी पानी था, तो इसलिए मैंने अपने घर का जो एरिया है उसको दूर तक फैलाया था। चलो तो यहाँ पे अभी मैंने डर्ट लगा दिया और शुगर कैन अब लगा देते हैं जल्दी से। आगे एक और टॉर्च आ गई, उसको भी हटा देता हूँ। रोशनी का वैसे दोस्तों मैंने पूरा इंतजाम कर रखा है यार, ताकि कोई भी मॉब्स स्पॉन ना हो। और मैंने मतलब हर जगह से पहले चेक किया था, जहाँ पे भी थोड़ा सा अंधेरा रह रहा था वहाँ पे मैंने खुद ने जाके टॉर्च लगाई है रात होने के बाद में, तो इसीलिए कोई भी मॉब्स अब इस पूरे एरिया में स्पॉन होते हुए मैंने तो नहीं देखा है। तो दोस्तों चलो अभी वुड प्लैंक्स में लगा देता हूँ शुगर केन के पीछे की साइड में, और यहाँ पे जो अपनी दीवार है वो भी आ चुकी है, ठीक है। लेकिन इसको मुझे लग रहा है कि बाद में तोड़ना पड़ेगा, मैंने कुछ ज़्यादा ही मतलब करीब में ले लिया है ये वाला फार्म अपनी दीवार के। तो चलो अभी जल्दी से पिस्टन लगा देता हूँ। अब ये दीवार तो वैसे भी हटानी पड़ेगी यार, पहले मैंने थोड़ा मतलब सोच समझ के नहीं बनाया, वैसे घर के पास में तो बना लिया, लेकिन मैंने ये नहीं देखा कि यार बीच में ये दीवार भी आ जाएगी, क्योंकि पीछे की साइड में ना कोबल स्टोन हमें लगाना पड़ेगा रेड स्टोन डस्ट डालने के लिए। तो अभी पिस्टन मैंने लगा दिया और अब ऑब्जर्वर लगा देते हैं जल्दी से। तो दोस्तों यहाँ पे मैं ये सोच रहा था कि यार एक बार डर्ट लगा के ऑब्जर्वर लगा देते हैं यार, मतलब ये बीच की दीवार तोड़नी ना पड़े। लेकिन अभी मेरे समझ में आ रहा है कि ये बीच की जो दीवार मैंने बना रखी है ना, ये तो मुझे तोड़नी ही पड़ेगी यार, कुछ भी कर लो। क्योंकि यार दोस्तों मतलब यहाँ पे जब मैं बनाऊंगा ना और अब मुझे स्टोन लगाने की ज़रूरत पड़ेगी आगे जाके, तो पिकेट फेंस तो मुझे तोड़ने ही पड़ेंगे यार, तो इसलिए हटाने तो पड़ेगी। इसको वैसे भी पीछे ले जाऊंगा मैं, ये सोच रहा हूँ अब।
ये दीवार थोड़ी सी पीछे चली जाएगी तो ज़्यादा सही रहेगा, अपने घर का एरिया थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, और कोई बात नहीं है। अब यार दोस्तों मैं एक बात और सोच रहा हूँ कि मतलब अब तो शायद ये जो मैं शुगर केन फार्म बना रहा हूँ तो इससे मुझे अच्छी खासी शुगर केन मिलेगी, तो अब अपने पास में है ना मतलब बुक्स की कमी नहीं रहेगी और अच्छी खासी अपने पास में मतलब बुक्स हो जाएगी। मतलब विलेजर को अगर हम लोग मतलब पेपर देंगे तो वो अच्छा खासा एमरल्ड हमें देंगे और उसके बाद में अपने पास में सब कुछ हो जाएगा। तो मतलब यार दोस्तों अब इस शुगर केन से यही मान लो कि पैसा ही पैसा होगा बीड़ू अपने पास में, ठीक है। तो यार यहाँ पे डर्ट लगा लगा देता हूँ जल्दी से यार। वैसे यार मेरे दोस्तों एक बात समझ में नहीं आती, सारे के सारे जितने भी एनिमल्स हैं उनको मैंने ना मतलब उनके लिए फार्म बना रखा है, उसमें बंद कर रखा है सभी को, लेकिन अपने आप पता नहीं कहाँ से स्पॉन हो जाते हैं। देखो अलग अलग काफ़ी तरह के मतलब एनिमल्स घूमते रहते हैं यहाँ पे। चलो तो अभी यार यहाँ पे मैं लगा देता हूँ कोबल स्टोन। यहाँ पे और भी स्टोन मैं काम में ले सकता था, लेकिन इतना टाइम नहीं था मेरे पास में। मैंने सोचा कि यार अभी फर्नेस में मेल्ट करेंगे स्टोन को, उससे अच्छा है कि सीधा कोबल स्टोन ही लगा दो। वैसे भी पीछे की साइड में कौन देखने आ रहा है यार, क्योंकि आगे की साइड में मैं ना इसको मतलब एक अच्छा डिज़ाइन दूंगा। और मतलब जो पहले वाला मैंने शुगर केन फार्म बनाया था ना, ये वाला फार्म आपको उससे भी अच्छा लगेगा मेरे हिसाब से, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि मैं काफ़ी सोच समझ के बना रहा हूँ इस वाले फार्म को। और इस फार्म से मुझे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें भी है यार, और वो उम्मीदें टूटनी नहीं चाहिए, नहीं तो मैं गरीब का गरीब ही रह जाऊंगा। अभी तक तो गरीब था, फिर आगे भी गरीब ही रह जाऊंगा। तो जैसा कि अभी मैंने कोबल स्टोन लगा दिया है और अब इसके ऊपर रेड स्टोन डस्ट डाल देता हूँ यार जल्दी से। ये बारूद बिछा दिया है मैंने, अब यहाँ पे माइनिंग पे कोई भी खड़ा ना हो, नहीं तो ब्लास्ट हो जाएगा जो भी आएगा। ओके चलो तो इतना काम कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ ये वर्क तो कर रहा है ना। ओके चलो सारे के सारे शुगर केन कट के और पानी में जा गिरी। कुछ यार दोस्तों बाहर भी रह जाती है, यही तो चक्कर पड़ता है कि मतलब अगर तैंतीस शुगर केन कट होगी ना तो उसमें से तीस ही हमें मिलेगी, बाकी तो बिगड़ जाती है यार। तो दोस्तों अभी जो अपना शुगर केन फार्म है उसका नीचे का जो फ्लोर है वो कंप्लीट हो चुका है, बस ग्लास और लगाना बाकी है। तो ग्लास मैंने काफ़ी सारे बना लिए थे पहले ही, क्योंकि मुझे पता था कि इसमें आगे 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 की साइड में मतलब ग्लास लगेंगे लगेंगे यार। चलो तो यहाँ पे पीछे की साइड में यार मैं सोच रहा था ग्लास लगाऊँ या नहीं लगाऊँ, लेकिन पीछे की साइड में ग्लास की ज़रूरत तो नहीं है। चलो उधर की साइड में मैंने छोड़ दिया है, पहले आगे की साइड तो कंप्लीट करें यार कम से कम, नहीं तो ग्लास ही ख़त्म हो जाएंगे। अब दोस्तों मैं एक बात और बताता हूँ, मैंने इतने सारे जो ग्लास ये मतलब बनाए ना सैंड डाल के फर्नेस में, तो मेरे पास में जितनी भी ब्लेज रोड थी ना वो सारी की सारी ख़त्म हो गई है अभी। तो मुझे वापस से मतलब लग रहा है कि जब ये शुगर केन फार्म पूरा बन के तैयार हो जाएगा उसके बाद में मुझे वापस से नेदर वर्ल्ड में जाना पड़ेगा और अपना जो ब्लेज फार्म है वहाँ पे बैठना पड़ेगा थोड़ी देर, ताकि हमें और ब्लेज रोड मिले।
तो चलो मैं देख रहा था एक बार यार कि ग्लास अभी ख़त्म हो गए क्या, लेकिन ग्लास ख़त्म नहीं हुए थे, अपने पास में है यार अभी अच्छे खासे, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा बनाए थे। तो दोस्तों देख लो कि अभी जो नीचे वाला फ्लोर है शुगर केन फार्म का वो पूरी तरह से बनके तैयार हो चुका है और काफ़ी दूर में यह फैला हुआ है, मतलब कि टोटल 33 ब्लॉक पे बना हुआ है। और अब इसका दूसरा ब्लॉक हमें बनाना है, मतलब कि दूसरा फ्लोर बनाना है हमें, लेकिन उसके लिए हमें एक काम करना पड़ेगा। पहले मुझे वुड लानी पड़ेगी और साथ ही साथ कोबल स्टोन लाना पड़ेगा, क्योंकि वुड और कोबल स्टोन मेरे पास में पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। अब दोस्तों वुड और स्टोन के साथ साथ हमारे पास में रेड स्टोन डस्ट भी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, मतलब इसके एक दो फ्लोर ही कंप्लीट हो गए तब ख़त्म हो जाएगी पूरी। तो मैं सोच रहा हूँ कि यार उसके बाद में विलेजर से हम लोग ट्रेडिंग करके रेड स्टोन डस्ट ले लेंगे, क्योंकि मेरे पास में अभी है ना एमरल्ड थोड़े बहुत रखे हुए हैं, तो वो मैंने बचा के रख रखे थे। मैं यही सोच रहा था कि मतलब ज़रूरत के वक्त काम में लेंगे उन एमरल्ड को, क्योंकि मेरे पास में ज़्यादा एमरल्ड अभी तक आए भी नहीं है यार, तो इसीलिए मतलब उससे हम रेड स्टोन डस्ट ले लेंगे और इसको पूरा कंप्लीट आज के आज कर देंगे। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे मैं डर्ट तो लगा देता हूँ, क्योंकि ये तो वैसे भी लगानी है हमें इसके अंदर, मतलब इसके ऊपर हम लोग शुगर कैन लगाएंगे ना, तो इसीलिए ये मैं लगा रहा हूँ। लेकिन अभी अपने पास में है ना डर्ट ख़त्म हो चुकी है, तो डर्ट लानी पड़ेगी। तो मैं सोच रहा हूँ कि पहले एक बार वुड भी ले आते हैं, सारी तैयारी एक साथ कर लेते हैं। तो जल्दी से यहाँ पे अभी मैं वुड कट कर लेता हूँ और साथ ही साथ इसके बाद में हम लोग लेने चलेंगे कोबल स्टोन। अब दोस्तों आज के वीडियो में मैं ये वुड कट करते हुए भी इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि पिछला जब मैंने शुगर केन फार्म बनाया था तब कुछ भाई लोग ये बोले थे कि तुम कुछ भी लेकर नहीं आए, मतलब तुमने क्रिएटिव से सब कुछ निकाल लिया है। तो इसलिए आज मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जो जो चीज़ मेरे पास में ख़त्म हो रही है वो मैं मतलब कट करने जाता हूँ यार, उसी के बाद आगे क्या हिस्सा बनाता हूँ, जो कुछ मैं बनाता हूँ उसको। तो मतलब अभी एक बात और बोली थी पिछली बार जब मैंने शुगर केन फार्म बनाया था कि तुम है ना क्रिएटिव लगा के ऊपर की साइड में जाते हो, क्योंकि इतनी ऊंचाई पे शुगर केन फार्म तुम बना ही नहीं सकते। तो आज क्या है, मतलब मैं वीडियो का कोई भी हिस्सा कट नहीं करूंगा, बस उसको स्पीड में कर दूंगा ताकि आप लोग देख पाओ कि मतलब मैं कैसे डर्ट लगा लगा के ऊपर की जो फ्लोर है वो कंप्लीट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जल्दी से पहले मैं स्टोन तो कट कर लिया और अब इसको मैं कंप्लीट कर देता हूँ, ठीक है। टोटल इसको 5 फ्लोर का हम लोग बना देते हैं अब। तो अभी ये दूसरा फ्लोर बनना स्टार्ट कर दिया है मैंने, मतलब बनाना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन मेरे पास में वुड प्लैंक्स ख़त्म हो गए थे तो अभी और ले आया हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी सारी वुड कट की है, आप लोगों को पता ही है। तो चलो यार दोस्तों अभी डर्ट लगा के मैं ऊपर की साइड में आ चुका हूँ और यहाँ पे ऑब्जर्वर लगा देते हैं यार, ठीक है। और अब मुझे लगाना है कोबल स्टोन, तो कोबल स्टोन लगा दिया, उसके ऊपर मैंने रेड स्टोन डस्ट डाल दिया और अब सामने के साइड में ग्लास लगा दिया है। तो अभी जो अपना शुगर केन फार्म है ये 2 फ्लोर का हो चुका है और अब तीसरा फ्लोर मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो पिस्टन मैंने लगा दिया और साथ ही साथ शुगर केन भी लगा दिया, आगे की साइड में ऑब्जर्वर डाल दिए है और अब बस पीछे की साइड में मुझे वही कोबल स्टोन लगाना है और इस पर रेड स्टोन डस्ट मैंने बिछा दिया, ग्लास लगा दिए है। तो टोटल 3 फ्लोर कंप्लीट हो चुके हैं। और देख लो आप लोग की मतलब हर बार मैं डर्ट लगा के ही ऊपर जा रहा हूँ, तो इस बीच में मुझे कई बार ऊपर जाना पड़ा और नीचे आना पड़ा, तो हर बार मैं मतलब डर्ट लगा के ही गया हूँ और नीचे आया हूँ।
तो दोस्तों वैसे तो आज के वीडियो में आप सभी को मज़ा आया होगा यार, क्योंकि देखो मतलब आज आप इस फार्म को बनते हुए पूरा देख भी लिए होंगे कि किस तरह से मैं इसको बनाता हूँ और ऊपर कैसे जाता हूँ यार, मतलब डर्ट लगा के जाता हूँ, क्योंकि सर्वाइवल में हमारे पास एक ही तरीका रहता है, या तो हम इलाइट्रा से जाएँ, इलाइट्रा मेरे पास में है नहीं तो इसलिए मुझे तो डर्ट लगा के जाना पड़ेगा, या फिर मतलब स्टोन विस्टोन कुछ भी लगा के जा सकते हैं हम लोग। तो मैं डर्ट का सहारा ले रहा हूँ यहाँ पर। तो अभी जो लास्ट वाला फ्लोर है पाँचवा, वो मैं बनाना स्टार्ट कर दिया हूँ, आप लोग देख लो। और इसमें पानी भी डाल दिया है मैंने, साथ ही साथ मैंने वुड प्लैंक्स थोड़े मतलब पहले लगा दिए, गलत लगा दिए, और इसमें क्या पानी नहीं डाला था मैंने ठीक से, तो अभी वुड प्लैंक्स हटा के और वापस सही से किया है मैंने। और अब पिस्टन लगा दिए, शुगर कैन लगा दिए मैंने। तो चलो अभी फ़िलहाल रात हो गई थी, तो एक बार मतलब मैं सोने चला गया था घर में। और अब यहाँ पे कोबल स्टोन पीछे की साइड में लगा दिया है, इस पर मैंने रेड स्टोन डस्ट बिछा दिए और साथ ही साथ ग्लास भी लगा दिए। तो अभी जो अपना शुगर केन फार्म है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इसमें थोड़ी सी मिस्टेक ये हो गई थी कि इधर की साइड में गलती से मैंने डर्ट लगा दी थी, वहाँ पे ग्लास लगना चाहिए था, इसलिए पानी बाहर आ रहा था। तो अभी वो मिस्टेक भी मैंने पूरी तरह से सही कर दी है। तो अभी जो अपना ultra joint sugar cane farm है वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है, लेकिन अभी क्या है आपको ये ठीक से दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि रात हो रही है और मैंने ऊपर की साइड में इस पर कोई टॉर्च भी नहीं लगाई है। हालाँकि नीचे की साइड में मैंने टॉर्च लगा दी है, लेकिन बात का जो मैंने शुगर केन फार्म बनाया है वो कुछ ज़्यादा जल्दीबाजी में बनाया है, तो इसलिए मैंने मतलब टॉर्च में नहीं लगाया, भूल गया टॉर्च लगाना, वो बाद में भी लगा सकते हैं हम लोग। तो देखो अभी फ़िलहाल दिन हो चुका है, ठीक है, मैं सो के आ चुका हूँ एक बार, तो इसलिए दिन हो गया। और अब देखो अपना जो ultra joint sugar cane farm है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है और काफ़ी अच्छा भी दिखाई दे रहा है डिजाइन के मामले में। देख लो बिल्कुल हरा भरा दिखाई दे रहा है। और अब देखो यहाँ पे ये इतनी दूर में फैला हुआ है, तो आप लोग बताओ कि इसमें कितनी शुगर केन हमें मिलेगी। अब तो यार मुझे लग रहा है कि मतलब अब तो शुगर केन की कोई कमी मेरे पास में नहीं रहेगी। तो दोस्तों आज का जो ये शुगर केन फार्म है ये आपको पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने यार पूरी मेहनत की इसको बनाने में। और साथ ही साथ मैं एक बात और सोच रहा हूँ, मैंने शुरू में वीडियो में बोला था आप सभी को कि मतलब मैं ऐसे पाँच फार्म बनाने वाला था, लेकिन यार मेरे पास में मतलब रेड स्टोन डस्ट की कमी पड़ गई। साथ ही साथ मेरे पास में एक चीज़ की और कमी पड़ी, वो है नेदर क्वार्ट्स। मतलब मैं इतने दिन नेदर वर्ल्ड में जो गया ना, उसमें मुझे जित-, जितनी भी नेदर क्वार्ट्स मिली वो सारे की सारी ख़त्म होने पे आ गई, अब मेरे पास में ज़्यादा नहीं बची है। तो इसलिए ऐसा फार्म अगर मैं मतलब चार और बनाऊंगा तो मैं बिल्कुल कंगाल हो जाऊंगा। दूसरी बात मेरे पास में कुछ भी नहीं बचा है अभी, नेदर क्वार्ट्स की काफ़ी कमी हो गई है और साथ ही साथ रेड स्टोन डस्ट भी इतनी नहीं है। नहीं तो सोचा तो मैंने ये था कि मैं टोटल ऐसे पाँच बनाऊँगा, यहाँ के घर की जो अपनी घर की दीवार है ना यहाँ तक बनते टोटल पाँच। तो फिलहाल तो दोस्तों मैंने एक तो बना दिया है, चार और बनाने बाकी थे, लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ कि यार जब अपने पास में नेदर क्वार्ट्स वापस ज़्यादा हो जाएगी और साथ ही साथ अपने पास में रेड स्टोन डस्ट भी आगे जाके ज़्यादा हो जाएगी, उसके बाद में सोचेंगे अब आगे का बनाने की। फ़िलहाल अगर मतलब इससे ही अपने पास में अच्छी खासी शुगर केन हो गई तो उसके बाद में फिर आगे बनाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 1000 लाइक का एम रखा है मैंने, और साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए यार। और जिन लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।